इस वीडियो में फिर लेकर आया है आपके लिए एक और साइंटिफिक फैक्ट चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि जालों में जब आप स्वेटर उतारते हैं तो स्वेटर उतारते वक्त चिंगारिया निकलती हैं और पॉपिंग की आवाज भी आती है क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है अगर नहीं जानते हैं तो वीडियो को पूरा देखें और पता करें कि ऐसा क्यों होता है दोस्तों ये बात तो सभी जानतें कि हमारे स्वेटर्स एकसर करके वुल के ही बने हुए होते हैं जबकि हमारी शिर्ट cotton या cotton mix synthetic fibers की बनी होई होती है हमारी synthetic या synthetic fiber mix cotton shirt और स्वेटर लगतार एक दुसरे के करीब होने की वज़ां से रगड़ खाते रहते हैं और इस रगड़ से एक तरफ से निकल कर दूसरी तरफ चले जाते हैं और इस एलेक्ट्रोन ट्रांसफर की वज़ा से दोनों कपडों के बीच में potential difference डेवलाप हो जाता है और इस potential difference की वज़ा से जब आप स्वेटर को उतारते हैं तो उसमें electrical discharge होने लगता है जो हमको चिंगारियों की शकल में दिखता है और इसी electrical discharge से popping sound की आवाज भी आती है इसका मतलब यह हुआ कि जो चिंगारियों स्वेटर से निकलती हुई दिखती है वो electrical discharge यानि की electrons के बहाव की वज़ा से दिखती है दोस्तों यह था आज का वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आये तो लाइक करें शेयर करें चैनल पर नए आये तो जरू जरू सबस्क्राइब कर ले थैंक यू वेरी मच फर वाचिंग